हेलो दोस्तों, welcome to mera physio, a pan India chain of physiotherapy clinic. तो आज हम Cystic Fibrosis में देखेंगे कि Cystic Fibrosis जो हमारा आज का टॉपिक है, इसका ट्रीटमेंट क्या होता है। ठीक है, Cystic Fibrosis क्या होता है कि ये एक विरासत में मिली हुई बीमारी होती है, जीन डिफेक्ट के कारण ये बीमारी होती है। इसमें हमारे ऑर्गन्स में म्यूकस जो होता है, जिसे हम कफ, स्पूटम लंग्स में कहते हैं, ये जो म्यूकस होता है लिचलिचा, बहुत गाढ़ा और सूखा पदार्थ जो होता है, ये ऑर्गन में जम जाता है और उन्हें ब्लॉक कर देता है सप्लाई करने से। ठीक है, जैसे कि अगर ये लंग्स में ब्लॉक हो गया तो ये एयर एक्सचेंज के लिए दिक्कत पैदा करता है। कभी कभार ये छोटी आंत में अगर ब्लॉकेज कर देता है तो वहाँ पे बॉवेल सिंड्रोम क्रिएट हो जाते हैं। और अगर ये पेनक्रियाटिक डक्ट में या बाइल डक्ट में वहाँ रुकावट पैदा करता है तो वो अपने जूसेस प्रोड्यूस नहीं कर पाते हैं जो कि पाचन के लिए ज़रूरी होते हैं। तो इस तरीके की ये जो Cystic Fibrosis है, इस तरीके की रुकावटें पैदा करता है एक हेल्दी ऑर्गन में। ठीक है, तो इसके बारे में आ, मैंने आपको बताया। फिर अब हम इसके बारे में बात करेंगे कि इसका जो ट्रीटमेंट होता है वो कैसे होता है, Cystic Fibrosis के पेशेंट का ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है। चलिए अब इसमें हम आगे बढ़ते हैं। तो इसका कोई क्योर नहीं है। ठीक है, Cystic Fibrosis का कोई भी क्योर नहीं है, हम इसे रोक नहीं सकते हैं, लेकिन हम इसके जो सिम्टम्स हैं उसे हम रोक सकते हैं, उन्हें हम कम कर सकते हैं। और इसके जो कॉम्प्लिकेशंस आते हैं, ठीक है, जैसे कि ब्रोंकेक्टेसिस होना, लंग्स में इन्फेक्शन होना बार बार, साइनस की प्रॉब्लम होना, नेज़ल में ब्लॉकेज की प्रॉब्लम होना, ठीक है, और न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी होना, ये सब जो कॉम्प्लिकेशन आते हैं इसके, हम इन्हें रोक सकते हैं और कम कर सकते हैं और इम्प्रूव कर सकते हैं कि अच्छी quality life cystic fibrosis का पेशेंट जिए। ठीक है, अगर नज़दीकी से पेशेंट का मॉनिटर करते रहें, यानी कि पेशेंट का ऑब्जर्वेशन हमेशा बना रहे और जल्दी ही उसका पता लग जाए कि पेशेंट को Cystic Fibrosis है, तो हम उसे इसको बढ़ने से रोक सकते हैं। उसकी जो प्रोग्रेशन है Cystic Fibrosis की, उसको हम कम कर सकते हैं, जिस कारण से Cystic Fibrosis का पेशेंट जो है और लंबा जीवन जी सकता है। ठीक है, Cystic Fibrosis को मैनेज करने के लिए काफ़ी बड़ी यूनिट की ज़रूरत रहती है, क्योंकि ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड डिसीज़ है। इसमें आपका लंग्स भी इन्वॉल्व होता है, इसमें आपका स्टमक, स्मॉल इंटेस्टाइन, जूसेस, ये काफ़ी इन्वॉल्व होते हैं। तो हमेशा ध्यान रखें, Cystic Fibrosis का पेशेंट है तो हमेशा उसको मल्टी स्पेशलिटी टीम के साथ ही रखें। अगर वो हॉस्पिटलाइज्ड है तो ऐसी जगह एडमिट करें जहाँ पे मल्टी स्पेशलिटी टीम हो। ठीक है, गैस्ट्रो केयर भी आपको मिले और आपको न्यूरोसर्जन भी मिले, ऑर्थोपेडिक्स भी मिले, क्योंकि इसके कॉम्प्लिकेशन में ऑस्टियोपोरोसिस भी होता है, बोन जो होती पतली होने लगती है। तो सभी डॉक्टर वहाँ मौजूद रहे, गायनिक मौजूद रहे, क्योंकि इसमें इनफर्टिलिटी भी देखी जाती है। तो हमेशा ध्यान रखें कि ऐसे पेशेंट्स को जिन्हें Cystic Fibrosis है उनको ऐसी सेंटर में ही एडमिट करवाएं जो मल्टी स्पेशलिटी टीम के साथ बना हुआ हो। ठीक है, ट्रेन medical professionals वहाँ पे हो जिस कंडीशन का अच्छे से इवेल्युएशन कर सकें और उसे उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट दे सकें। ठीक है, तो जो हमारे Cystic Fibrosis के ट्रीटमेंट का गोल होता है वो सबसे पहले होता है कि हमें जो लंग्स में बार बार इन्फेक्शन पैदा होता है उसे रोकना और उसे कंट्रोल करना। ठीक है, Cystic Fibrosis के पेशेंट में सबसे ज़्यादा लंग इन्वॉल्वमेंट होता है, क्योंकि जो कफ होता है, स्पुटम जो होता है, जो म्यूकस होता है, वो बहुत जल्दी ही जम जाता है और लंग्स में ऑलरेडी कफ, स्पुटम ये वहाँ पे रहते हैं। ठीक है, उनमें कुछ मात्रा में बैक्टीरियाज भी रहते हैं, इसी कारण लंग्स सबसे ज्यादा इन्वॉल्व होता है Cystic Fibrosis के केस में। तो सबसे पहला हमारा जो गोल रहेगा वो यही रहता है कि Cystic Fibrosis के जो पेशेंट हैं उनके लंग इन्फेक्शन को रोक सकें और कंट्रोल कर सकें। साथ ही साथ जो म्यूकस लंग में जमा हो चुका है या लंग में जो म्यूकस निकल रहा है उसको पूरी तरीके से रिमूव कर सके और उसे पतला कर सके, क्योंकि वो बहुत गाढ़ा और लिचलिचा होता है। तो इस कारण से वो म्यूकस लंग से बाहर लाना और उसे पतला करना हमारा गोल होता है। ठीक है, और जो हमारी छोटी आंत में ब्लॉकेज है उसका ट्रीटमेंट करना और उस ब्लॉकेज को होने से रोकना, ये हमारा गोल है। और उसको एक अच्छा न्यूट्रिशन, अच्छा खान पान प्रोवाइड करवाना, जिस कारण से उसका वेट एकदम से गिरे ना और ग्रोथ अच्छी हो। ठीक है, तो ये हमारे ट्रीटमेंट का गोल होता है। फिर मेडिकेशन में इसमें क्या आता है, मेडिकेशन में हम टारगेट करते हैं जीन म्यूटेशन के ऊपर। ठीक है, कुछ नई दवाइयों के साथ कॉम्बिनेशन बना के तीन दवाइयां दी जाती हैं जो कि कॉमनली ट्रीट करने के लिए होती हैं। जेनेटिक म्यूटेशन जो कि Cystic Fibrosis में होता है, जिस कारण Cystic Fibrosis होता है वो जेनेटिक म्यूटेशन ही होता है, उसको टारगेट करते हैं मेडिकेशन से सबसे पहले। ठीक है, वो हम आगे देखेंगे। अभी जो जनरल मेडिकेशन देते हैं हम उनके बारे में बात करते हैं। तो लंग इन्फेक्शन को रोकने के लिए और उसे कम करने के लिए एंटीबायोटिक्स दी जाती हैं। ठीक है, एंटी इंफ्लामेटरी मेडिकेशन दी जाएंगी जो आपके लंग्स में सूजन पैदा हो गई है उसको ये कम करेंगी। जो आपका म्यूकस हो गया है उसको पतला करने के लिए मेडिकेशन दी जाती है, जैसे कि हाइपरटोनिक सेलाइन, ये आपके कफ को क्या करती है, पतला करती है। ठीक है, और उसे बाहर निकालने में मदद करती है, जिस कारण से आपका जो बार बार लंग इन्फेक्शन पैदा हो रहा है वो कम होगा। फिर हम इसमें इनहेल्ड वाली मेडिकेशंस भी देते हैं, जिन्हें हम ब्रोंकोडायलेटर्स कहते हैं। वो मेडिकेशन भी देते हैं जिन्हें पंप कहते हैं जनरल लैंग्वेज में, ऐसी मेडिकेशन भी देते हैं जो क्या काम करती हैं, आपका जो एयरवे है उसको खुला रखती हैं। किसके द्वारा, मसल्स को रिलैक्स करके। जो आपका ब्रोंकियल ट्यूब्स है वहां पे कफ जमा है, चिपक गया है वो उधर, तो मसल्स कैसी हो जाएंगी, वो एकदम वहां पे सुस्त पड़ी हो जाएंगी, वो काम नहीं कर पाएंगी, वो चौड़ी नहीं हो पाएंगी, क्योंकि उनको सिकड़ने के लिए जगह नहीं है।
तो वह सुस्त पड़ी रहेंगी। इसलिए हम ब्रोंकोडायलेटर्स देते हैं जो कि आपके एयरवेज को बड़ा करती हैं, ओपन करती हैं। ठीक है, ओरली पेनक्रियाटिक एंजाइम हम देंगे जो क्या मदद करते हैं, डाइजेस्ट करवाते हैं। ठीक है, तो हम डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में आपका प्रॉपर न्यूट्रिशन एब्जॉर्प्शन हो, इस कारण से हम ओरल ही उनको हम पेनक्रियाटिक एंजाइम देते हैं। स्टूल को सॉफ्ट करने के लिए हम क्या मेडिकेशन देते हैं जो आपके कॉन्स्टिपेशन को प्रिवेंट करती है और साथ ही साथ बॉवेल में जो ऑब्स्ट्रक्शन पैदा हो गए हैं उन्हें भी रोकती है। एसिड रिड्यूसिंग मेडिकेशन देंगे जो कि क्या काम करती है, पेनक्रियाटिक एंजाइम का काम और बेहतर करती है, क्योंकि पेनक्रियाटिक एंजाइम जो होते हैं अगर वहाँ ब्लॉकेज हो गया है पेनक्रियाज में तो वो जूसेस जो होते हैं, एंजाइम जो होते हैं पेनक्रियाटिक एंजाइम, वो आपका फूड के साथ मिलके उसका डाइजेशन नहीं कर पाते हैं, फैट ऑब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता है। इस कारण से हमें ऊपर से एसिड रिड्यूसिंग मेडिकेशन देनी पड़ती है। और अगर आपको लीवर डिसीज है, डायबिटीज है, तो उसके अकॉर्डिंग हम उन्हें और मेडिकेशन पेशेंट को देते हैं। ठीक है, जो जो कंडीशन आती जाती है, क्योंकि इसमें कॉम्प्लिकेशंस और बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता है Cystic Fibrosis, तो जैसी जैसी कंडीशन बनती जाएगी वैसे वैसे इसको मेडिकेशन हम पेशेंट को प्रोवाइड करवाते हैं। अब हम उन मेडिकेशन के बारे में बात करेंगे जो कि टारगेट करती हैं आपके जीन्स पे। जीन म्यूटेशन के टारगेट की जो मेडिसिन होती हैं हम उसके बारे में बात करते हैं। ठीक है, तो Cystic Fibrosis के लिए जीन म्यूटेशन को रोकने के लिए मेडिकेशन जो होती हैं वो आपकी होती हैं कौन कौन सी, हम ये देखेंगे। तो डॉक्टर आपको रिकमेंड करेगा cystic fibrosis transmembrane conductor regulator modulators, ये इस जीन का नाम है जो आपकी बॉडी में Cystic Fibrosis करता है। ठीक है, cystic fibrosis transmembrane conductance regulator modulators. इसमें जो न्यू मेडिकेशन है जो कॉम्बो और कॉम्बिनेशन के साथ हम देते हैं वो क्या करती है, इम्प्रूव करती हैं आपके फंक्शंस को जो कि फॉल्टी बन गए हैं C F T R protein, यानी कि जो खराब C F T R protein है उनके फंक्शंस को इम्प्रूव करती है ताकि वो Cystic Fibrosis कॉज ना करें। ठीक है, जिस कारण से लंग फंक्शन जो होते हैं वो भी बढ़ते हैं, वेट बढ़ता है और बॉडी में जो नमक का लेवल होता है, सॉल्ट लेवल होता है जो पसीने में, वो भी कम होता है। Cystic Fibrosis के पेशेंट में पसीने में सॉल्ट बहुत ज्यादा बढ़ जाता है क्योंकि जो Cystic Fibrosis का जो म्यूकस होता है, इसमें जो म्यूकस प्रोड्यूस होता है वो सेल मेम्ब्रेन के बाहर चिपक जाता है, जिस कारण से सोडियम पोटेशियम का एक्सचेंज नहीं हो पाता है। इस कारण से शरीर में नमक ज्यादा बढ़ जाता है जो कि पसीने में पाया जाता है, तो वो भी कम होगा। तो जो मेडिकेशन होती हैं Cystic Fibrosis के लिए जो कि टारगेट करती हैं वो एक या उससे ज़्यादा हो सकती हैं। ठीक है, तो इसे हम कॉम्बिनेशन के थ्रू ही देते हैं। तो जो न्यू कॉम्बिनेशन होता है मेडिकेशन का, उसमें आपका एलेक्सा कैफ्टोर, इवा कैफ्टोर और टेजा कैफ्टोर होता है, जो कि सिर्फ बारह साल और उनसे ज़्यादा उम्र के बच्चों के लिए ही होता है। ठीक है, ध्यान रखें इस तरीके की मेडिकेशन को लेने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें। ठीक है, तो जो कॉम्बिनेशन है मेडिकेशन का उसमें एलेक्सा कैफ्टोर, इवा कैफ्टोर एंड टेजा कैफ्टोर जैसी मेडिसिन कॉम्बिनेशन रहता है, जो कि बारह साल या उससे ज़्यादा की उम्र के बच्चों के लिए ही अलाउ है। फिर इसके बाद आपका जो अगला कॉम्बिनेशन आता है मेडिकेशन का वो होता है टेजाकैफ्टोर और इवाकैफ्टोर, जो कि छह साल या उससे ज़्यादा के एज वाले बच्चों को ही अप्रूव्ड होता है। फिर इसके बाद आता है आपका लुमाकैफ्टोर और इवाकैफ्टोर, जो कि दो साल या उससे ज़्यादा बच्चों के लिए ही अप्रूव्ड होता है। फिर आता है आपका सिंगल मेडिकेशन इवाकैफ्टोर, जो कि छह साल के छह महीने के बच्चे के या उससे ज़्यादा के बच्चे को दी जाती है, उसके लिए अप्रूव्ड होता है। ये मेडिकेशन जिस जिस एज ग्रुप के बच्चों को दी जाती है उन्हें ही पर्टिकुलरली देना चाहिए, उनके डोसेस के हिसाब से बनी जाती हैं। कभी भी एजेस के हिसाब से मेडिकेशन को ऊपर नीचे नहीं करना चाहिए। प्रॉपर एज के हिसाब से प्रॉपर उसका एम जी होता है मेडिकेशन का, प्रॉपरली वैसे ही देना चाहिए। तो इन मेडिकेशन को देने से पहले जो डॉक्टर है वो आपका लीवर फंक्शन टेस्ट भी कर सकता है, आई एग्जामिनेशन भी कर सकते हैं, ठीक है। और साथ ही इन मेडिकेशन को लेने से पहले या इन मेडिकेशन को लेने के दौरान अगर कोई साइड इफेक्ट आता है, जैसे कि लीवर फंक्शन में कोई एबनॉर्मलिटीज आ गई है या कैटरेक्ट आता है, तो तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करें। और इसके साइड इफेक्ट होते हैं, इसलिए खुद की मर्जी से कभी भी ये मेडिकेशन ना लें। अपने नज़दीकी अस्पताल में डॉक्टर से पहले कंसल्ट करें, उसके बाद ही ये मेडिकेशन लें, या जब तक डॉक्टर ना कहे तब तक ये मेडिकेशन ना लें, ठीक है। तो ये जीन म्यूटेशन टारगेट की कुछ मेडिकेशन होती हैं जिन्हें हम कॉम्बिनेशन के साथ देते हैं, ठीक है।
अब Cystic Fibrosis में हम कुछ ऐसे ट्रीटमेंट भी देते हैं जो हाफ सर्जरी और सर्जरी के अंदर आते हैं। ठीक है, तो ऐसे ट्रीटमेंट में सबसे पहला आता है हमारा नेजल और साइनस की सर्जरी। अगर आपके नेजल या साइनस एरिया में नेजल पॉलिप्स हो गए हैं, यानी कि नॉस्ट्रल के पास ब्लॉकेज हो गया है, जो नाक के पास जहां से हम सांस लेते हैं वहां अगर ब्लॉकेज हो गया है, वहां रुकावट आ रही है, तो ऐसे में हमें साइनस या नेजल सर्जरी के लिए रिकमेंडेशन मिलता है। ठीक है, इससे क्या होगा, नेजल और साइनस सर्जरी से जो बार बार आपको साइनाइटिस हो रहा है या फिर क्रॉनिक साइनाइटिस है उसमें रिलीफ मिलेगा। ठीक है, फिर नेक्स्ट है हमारा नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन। इसे हम सोने के टाइम पे देते हैं, जब हमारा पेशेंट सोया हुआ रहता है उस टाइम पे हम नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन का उपयोग करते हैं। ये सर्जरी नहीं है, ये लंग्स को रिलैक्स करने की एक टेक्निक है। तो इसमें नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन में हम नाक और मुंह पे मास्क लगाते हैं। ठीक है, एक मास्क इस तरीके से कवर रहता है, नाक और मुंह के पास ये मास्क जो होता है वो कवर करके रखता है। इससे पॉजिटिव प्रेशर निकलता है, ठीक है, जो कि आपके एयरवेज में जाता है और लंग्स में जाता है और इजीली आप इसमें सांस ले पाते हैं। ठीक है, इसको हम साथ में कॉम्बिनेशन के साथ भी दे सकते हैं ऑक्सीजन थेरेपी के साथ। ठीक है, तो नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन और ऑक्सीजन थेरेपी हम कॉम्बिनेशन के साथ भी दे सकते हैं। नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन जो होता है इंक्रीज करता है आपका एयर एक्सचेंज आपके लंग्स में और कम करता है आपके सांस लेने के ब्रीदिंग पैटर्न के वर्क को। ठीक है, तो जो हमारा नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन होता है वो इंक्रीज करता है क्या, आपके जो बॉडी में एयर एक्सचेंज हो रहा है उसको इम्प्रूव करता है और साथ ही साथ आपका जो ब्रीदिंग है उसकी वर्क को कम करके आपके लंग्स को रिलैक्सेशन प्रोवाइड करता है। ठीक है, फिर इसमें ये जो ट्रीटमेंट है वो आपके एयरवेज को भी क्लियर करता है। ठीक है, इसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं हम।
ऑक्सीजन थेरेपी, अगर ब्लड ऑक्सीजन लेवल जो है आपके बॉडी में, ब्लड में अगर ऑक्सीजन लेवल बहुत कम जा रहा है तो उस टाइम पे हम ऑक्सीजन थेरेपी देते हैं। जैसे अभी मैंने बताया था कि ऑक्सीजन मास्क, वैसे ही जो हम mask non invasive ventilation mask जो था वैसे ही एक ऑक्सीजन मास्क लगता है जो कवर करता है नाक और मुंह को। ये सिर्फ नेजल के लिए भी आता है। उससे आपकी बॉडी में प्योर ऑक्सीजन को हम सप्लाई करते हैं और ये प्रिवेंट करता है हाई ब्लड प्रेशर से, पल्मोनरी हाइपरटेंशन से। तो अगर आपकी ब्लड में ऑक्सीजन लेवल कम है तो आपको ऑक्सीजन थेरेपी दी जाएगी ताकि आपका बी पी हाई ना हो और पल्मोनरी हाइपरटेंशन जैसी कंडीशन ना बने। फिर आता है आपका फीडिंग ट्यूब। Cystic Fibrosis के पेशेंट्स में उनका डाइजेशन प्रॉपर नहीं होता है, तो प्रॉपरली आप खाने को एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है आपकी बॉडी। तो ऐसी कंडीशन में डॉक्टर क्या करते हैं, एक फीडिंग ट्यूब को आपके नाक से डालते हैं पेट तक, ठीक है। ये आपकी बॉडी में एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराएगी। तो इस ट्यूब को हम टेम्पररी ट्यूब रहती है, रबर की लचीली ट्यूब रहती है, आसानी से चली जाती है ये। तो इसको नाक से हम डालते हैं पेट में। ये अंडर the supervision ही होती है, इसे सिर्फ डॉक्टर कर सकते हैं। फिर इस ट्यूब को सर्जिकली भी डाल सकते हैं पेट से। जिन लोगों में नाक से ये नहीं डल पाती है, नाक से कॉपरेट नहीं कर पाते हैं, अनकॉन्शियस हो पेशेंट, तो उन्हें डायरेक्टली हम पेट से भी लगा सकते हैं। तो इस ट्यूब से हम एक्स्ट्रा कैलोरीज उन्हें दे सकते हैं रात और दिन में, जितना भी उन्हें ज़रूरत हो कैलोरीज की उतनी, अगर वो मुंह से नहीं खा पा रहे हैं और उनका शरीर एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है तो ठीक है। फिर इसके बाद बॉवेल सर्जरी होती है। अगर बहुत ज़्यादा ब्लॉकेज हो गया है बॉवेल साइड में तो फिर उस टाइम पे उसे रिमूव किया जाता है, बॉवेल से उस म्यूकस को निकाला जाता है। तो छोटी सी एक बॉवेल सर्जरी भी होती है। फिर आता है हमारा लंग ट्रांसप्लांट। अगर बहुत ज़्यादा सीवियर ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो रही है, बार बार ब्रेथलेसनेस की कंडीशन, बार बार लंग इन्फेक्शन बना है जो कि काफ़ी जानलेवा होता है, लंग कॉम्प्लिकेशन बढ़ते जा रहे हैं, एंटीबायोटिक्स काम नहीं कर रही है, कंटिन्यूस इन्फेक्शन बना हुआ है, तो एट the end में लंग ट्रांसप्लांट का ऑप्शन रहता है, ठीक है। क्योंकि बैक्टीरिया लाइन जो होती है एयरवेज की वो वहीं पे रहती है, चिपकी रहती है बैक्टीरियाज एयरवे लाइन पे। इस कारण से परमानेंट अगर चौड़ाई आ गई है आपके लार्जर एयरवेज में तो इस कारण से आपके लंग्स को रिप्लेस करना ही पड़ता है। बट Cystic Fibrosis के केस केस में अगर लंग्स ट्रांसप्लांट हो जाते हैं तो उसके बाद ये पूरी तरीके से क्योर नहीं हो कर सकते हैं, क्योंकि इसके अलावा और भी कॉम्प्लिकेशन रहते हैं Cystic Fibrosis के पेशेंट में, जैसे कि साइनस का इन्फेक्शन, डायबिटीज, पेनक्रियास की कंडीशन, ऑस्टियोपोरोसिस। तो सिंगल स्टेप लंग ट्रांसप्लांट करने से हम Cystic Fibrosis नहीं रोक सकते हैं, हम उसकी लाइफ को और बढ़ा सकते हैं। ठीक है, फिर आता है लीवर ट्रांसप्लांट। अगर सीवियर Cystic Fibrosis हो रहा है लीवर में, जैसे कि सिरोसिस हो गया है, इस कंडीशन में लीवर को ट्रांसप्लांट करना पड़ता है। ठीक है, जितना हिस्सा सिरोसिस में कवर हो गया है लीवर का, उतना उसको ट्रांसप्लांट कर देते हैं। कभी कभार लंग और पेनक्रियास ट्रांसप्लांट भी करने पड़ते हैं। तो इस तरीके से लीवर ट्रांसप्लांट होता है, जितना हिस्सा खराब हो गया है उतना रिमूव कर दिया जाता है और वहां दूसरा हिस्सा लगा दिया जाता है। ठीक है, कभी कभार लंग ट्रांसप्लांट भी हमें करना पड़ता है। तो ये था हमारा मेडिकल मैनेजमेंट और सर्जिकल मैनेजमेंट। अब हम बात करेंगे हमारे फिजियोथेरेपी मैनेजमेंट पे। तो Cystic Fibrosis के पेशेंट के लिए हम क्या क्या फिजियोथेरेपी मैनेजमेंट देते हैं, हम इसके बारे में अब देखते हैं। सबसे पहला हमको इन्हें हमें Cystic Fibrosis के पेशेंट की ब्रीदिंग ट्रेनिंग हमेशा रखनी चाहिए। ठीक है, तो ब्रीदिंग ट्रेनिंग में सबसे पहला आता है आपका पर्स्ड लिप ब्रीदिंग। ठीक है, पर्स्ड लिप ब्रीदिंग के लिए आपको इस तरीके का गोल आकार मुंह से सांस लेनी रहती है, सॉरी सांस छोड़नी रहती है। ठीक है, तो आपको नाक से स्लोली सांस खींचनी है, काउंट करना है वन टू, इस तरीके से पाउट बनाना है, गोल बनाना है। फिर आप विसिल की तरह मुंह से ही हवा छोड़ते हुए सांस को छोड़ेंगे। ठीक है, आपको इस तरीके से ही नाक से सांस लेनी है, फिर इस तरीके से गोल आकार से मुंह बना के ऐसे पर्स लिप बना के आपको मुंह से सांस छोड़नी है और एकदम से फोर्सफुली नहीं छोड़नी है, बहुत जेंटली सांस जो है मुंह से छोड़नी है। फिर काउंट करना है वन टू थ्री फोर और फिर से इसे रिपीट करना है। ध्यान रखें कि ज्यादा फोर्सफुली सांस नहीं छोड़ें, ना लें, बहुत स्लोली जेंटली सांस लेना है नाक से और पाउट बना के गोल आकार का मुंह बना के सांस छोड़नी है मुंह से। ठीक है, तो ये हुआ हमारा पर्स्ड लिप ब्रीदिंग।
फिर आता है हमारा डीप या डायफ्रामेटिक या बेली ब्रीदिंग। इसको करने के लिए आप सिटिंग में बैठ सकते हैं। अगर आप बेड रिडन हैं तो हाफ सिटिंग में बैठ सकते हैं या सुपाइन में लेट सकते हैं। बेटर है कि आप हाफ सिटिंग और सिटिंग में बैठें। तो एक हाथ आपको अपने पेट पे रखना है, आपके ब्रेस्ट बोन पे, ठीक है, इस जगह पे, और दूसरा हाथ आपके पेट पे। आपको धीरे धीरे नाक से सांस खींचनी है और ये फील करना है कि आपकी जो बेली है उसने आपके पेट को उठाया, ठीक है। जब आप गहरी सांस खींचेंगे नाक से तो आपके जो पेट पे हाथ है वो ऊपर को उठेगा। फिर उसको पर्स लिप बना के, गोलाकार मुंह बना के सांस को मुंह से छोड़ना है, ठीक है। जब आप छोड़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आपकी पेट ने आपके हाथ को दूर किया खुद से, ठीक है। तो आपको पेट पे हाथ रखना है और नाक से सांस खींचनी है, तो आपको फील होगा कि आपका हाथ ऊपर की तरफ उठा। फिर आप जब मुंह से सांस छोड़ेंगे तो आपको फील होगा कि आपके पेट ने आपके हाथ को दूर किया। तो ये आपका डीप डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग हुआ। ध्यान रखें कि इसमें शोल्डर रिलैक्स रहने चाहिए, ठीक है, पोजीशन कंफर्टेबल होनी चाहिए, शोल्डर उचका के सांस नहीं लेनी है, एकदम रिलैक्स्ड होके डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग हमें करना है, ठीक है। फिर आता है हमारा रिब ब्रीदिंग। इसके लिए आपका जो हाथ है वो आपके लोअर साइड के रिब केज पे रहेगा। आप आपके शरीर में यहाँ लोअर साइड में देखेंगे, जहाँ ये मेरा पॉइंटर है, जहाँ पे आपकी रिब्स है, हड्डियां आपको पेट के पास महसूस होंगी, वहां आपका एंड में हाथ रहेगा। आपको सेम करना है, नाक से सांस लेनी है तो आपकी जो रिब्स हैं वो बाहर की तरफ मूव होंगी। फिर जब आप सांस छोड़ेंगे तो ये जो रिब्स है वो एकदम फ्लैट हो जाएंगी, ठीक है। आपको सिर्फ हाथ रखना है। आप सांस लेंगे जब नाक से तो ये जो रिब्स हैं वो बाहर की तरफ फूलेंगी, सांस छोड़ेंगे तो ये वापस से अपनी पोजीशन में आएंगी। तो इस तरीके से आपको रिब ब्रीदिंग करनी है। इसमें भी आपको नाक से सांस लेनी है और मुंह से पर्स लिप बना के सांस मुंह से छोड़नी है, ठीक है। तो ये आपकी हुई रिब ब्रीदिंग।
ये हमारा था ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस। अब हम बात करेंगे ट्रंक रोटेशन की। ठीक है, इसमें आप चेयर पे रिलैक्स्ड पोजीशन में बैठ जाएं, दोनों हाथों को क्रॉस कर ले अपने सामने और अपने शोल्डर रिलैक्स रखें, नाक से सांस लें, ठीक है, और मुंह से पर्स बना के, गोलाकार मुंह बना के मुंह से सांस छोड़ें। ठीक है, और अपनी बॉडी को एक साइड में टर्न करें। ठीक है, फिर वापस से सांस लें, फिर छोड़ें और वापस से सेंटर में आए। ठीक है, किस तरीके से? इस तरीके से। आप सिटिंग पोजीशन में हैं, गहरी सांस लें नाक से, मुंह से गोलाकार मुंह बना के सांस छोड़ें। फिर एक साइड आपको पेट से रोटेट होना है, आपको सिर्फ पेट से रोटेट होना है, पैर रोटेट नहीं होंगे, पेट के ऊपर का जितना हिस्सा है वो सब रोटेट होगा एक साइड। फिर जब आप रोटेट होंगे एक साइड, फिर आपको नाक से सांस खींचनी है और मुंह से छोड़नी है। फिर वापस से आपकी सेंटर पोजीशन में आए जो फर्स्ट पोजीशन थी, फिर से गहरी सांस लें और छोड़ें। फिर दूसरे साइड टर्न हो, अगर आप पहले राइट साइड टर्न हुए हैं तो फिर लेफ्ट साइड टर्न हो। ठीक है, और इसे दोनों साइड करना है तीन से पांच बार हर एक डायरेक्शन में, दोनों डायरेक्शन में। ठीक है, लेफ्ट और राइट दोनों डायरेक्शन में तीन से पांच बार आपको इसे रिपीट करना है। तो ये आपकी ट्रंक रोटेशन हुई विथ ब्रीदिंग एक्सरसाइज। फिर आता है आपका एल्बो टच। इसमें आपको सीधे रिलैक्स पोजीशन में बैठना है, आपको दोनों हाथों को बेंड करना है दोनों साइड। ठीक है, ये इस तरीके से रिलैक्स पोजीशन में बैठना है। सिटिंग में दोनों आर्म जो है वो बेंड होंगे, फोरआर्म जो है एल्बो से बेंड होंगे और इसको पीछे आप अपनी चैथी पे रखें। सांस ले गहरी नाक से और वही गोलाकार मुंह बना के छोड़ें। ठीक है, फिर पीछे से आपका फिजिशियन, थेरेपिस्ट या केयर टेकर आपके पीछे खड़ा रहेगा, जो जिसका हाथ आपके आर्म पे रहेगा पेशेंट के, और उसे पीछे की तरफ खींचेगा। ठीक है, ये जो डायरेक्शन दिख रही है आपको, इसमें पीछे की तरफ हाथ जाएगा। ठीक है, फिर से सांस लेना है, छोड़ना है और इसे दोबारा रिपीट करना है। ठीक है, फिर आता है रीचिंग टू the sky. इस एक्टिविटी में आप सिटिंग पोजीशन में बैठ जाएं, गहरी सांस ले नाक से और फिर सांस छोड़े मुंह से। अपने हाथ को ऊपर उठाना है, ठीक है, ये जो आपका पाम है, जो हथेली है, वो ऊपर आसमान की तरफ रहेगी। गहरी सांस लेनी है, हाथ आपका इसी पोजीशन में रहेगा। इसी पोजीशन में आपको गहरी सांस लेनी है, छोड़नी है, फिर वापस से हाथ को अपनी पोजीशन में लेके आना है। ठीक है, क्या करना है, कंफर्टेबल पोजीशन पे आप बैठ जाएं। फिर आपके क्या करना है, सांस लेनी है नाक से और छोड़नी है। इसके बाद हाथ को ऊपर की तरफ उठाना है, ऊपर लेके जाना है सर के पास तक। फिर गहरी सांस लेनी है और छोड़नी है, फिर उसको वापस से अपनी न्यूट्रल पोजीशन पे आना है। ये आपको दोनों हाथ में करना है, राइट और लेफ्ट दोनों हाथ में आपको करना है तीन से पांच बार। ठीक है, याद रखें ये सारी एक्सरसाइजेस सांस लेते हुए करें। पहले सांस ले गहरी, फिर छोड़ें, फिर आप अपना एक्शन करें, एक्शन के बाद उसको होल्ड करें, फिर से सांस लें और फिर छोड़ें। ठीक है, तो वही आपकी शोल्डर की एक्सरसाइज हुई। फिर आता है आपका विंडमिल। विंडमिल में आप एकदम रिलैक्स पोजीशन पे बैठे। ठीक है, दोनों हाथों में आप चाहें तो थोड़े वेट पकड़ सकते हैं, आधा किलो या एक किलो के डंबल्स जो आते हैं या एक पानी की बॉटल भरी हुई वो पकड़ सकते हैं। फिर आपको क्या करना है, नॉर्मल न्यूट्रल पोजीशन में बैठना है, गहरी सांस लेनी है नाक से और उसे गोलाकार मुंह बना के छोड़ना है। फिर आपको दोनों हाथों को साथ में ऊपर उठाना है नब्बे डिग्री पे। ठीक है, यहाँ आपको होल्ड करना है नब्बे डिग्री पे, सांस लेनी है और छोड़नी है। फिर वापस से हाथ को आपको लेके आना है न्यूट्रल पोजीशन पे। ठीक है, विंडमिल में आप कंफर्टेबल पोजीशन में बैठे, दोनों हाथों में एक किलो या आधा किलो का वेट लें। ठीक है, गहरी सांस लें नाक से, मुंह से छोड़ें। इसके बाद आपको आपके हाथ ऊपर उठाने हैं नब्बे डिग्री तक साइड में, फिर सांस ले गहरी, छोड़ें और फिर वापस से अपनी पोजीशन पे आ जाएं। इसे भी आप तीन से पांच बार रिपीट करें। फिर आता है सीटेड किक्स। इसमें आप कंफर्टेबल पोजीशन पे बैठ जाएं चेयर पे, दोनों पैर जमीन से टच होने चाहिए। गहरी सांस लें नाक से और मुंह से छोड़ें। इसके बाद घुटने से अपने पैर को ऊपर की तरफ उठाएं। ठीक है, इस तरीके से इस तरीके से आपका पैर न्यूट्रल रहेगा। फिर आपको इसे ऊपर की तरफ लेके आना है, फिर गहरी सांस लेनी है और छोड़नी है, फिर वापस से न्यूट्रल पोजीशन में आना है।
चेयर पे न्यूट्रल पोजीशन में बैठना है। फिर आपको गहरी सांस लेनी है न्यूट्रल पोजीशन में, ठीक है। गहरी सांस लेनी है और उसे मुंह से छोड़ना है। फिर आपको आपका जो पैर है घुटने से ऊपर की तरफ उठेगा। फिर इस पोजीशन को होल्ड करके आपको नाक से गहरी सांस लेनी है और मुंह से छोड़नी है। फिर वापस से आपको न्यूट्रल पोजीशन में आना है, ठीक है। इसे आप दोनों लेग्स में करेंगे और तीन से पांच बार आप इसे करेंगे, ठीक है। फिर आता है आपका शोल्डर श्रगिंग। इसके लिए आप कंफर्टेबल पोजीशन में, सिटिंग पोजीशन में बैठ जाएं। शोल्डर एकदम रिलैक्स्ड होने चाहिए। गहरी सांस लें नाक से, मुंह से छोड़ें और कंधे ऊपर की तरफ उचकाएं, कान की तरफ लाएं, इस तरीके से, ठीक है। ये आपका नॉर्मल शोल्डर है, आपको कंधे ऊपर की तरफ उचकाने हैं और कान की तरफ लाने हैं, ठीक है। तो पहले आप कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ जाएं, गहरी सांस लें नाक से, उसे मुंह से छोड़ें। फिर इस तरीके से आपको कंधे ऊपर की तरफ उचकाने हैं। इस पोजीशन को होल्ड करें, गहरी सांस लें नाक से, मुंह से छोड़ें, फिर इसके बाद न्यूट्रल पोजीशन पे आए, ठीक है। तो ये आपका शोल्डर श्रगिंग हुआ। इसमें आपको पहले जब फर्स्ट ब्रीथ लेनी है तो शोल्डर रिलैक्स रहेंगे, फिर शोल्डर उचका के आपको फिर से ब्रीथ करना है। इसे भी आप तीन से पांच बार रिपीट करें। फिर आता है आपका शोल्डर रोल। शोल्डर रोल में आप सिटिंग पोजीशन में बैठे, कंफर्टेबल पोजीशन में, आपके शोल्डर रिलैक्स रहेंगे। एक्सरसाइज को करने से पहले गहरी सांस लें नाक से और हल्के हल्के मुंह से उसे छोड़ें। फिर आपको शोल्डर को रोल करते हुए आगे की तरफ लाना है और फिर पीछे की तरफ लेके जाना है, ठीक है। जब आप आगे की तरफ शोल्डर रोल करेंगे तो गहरी सांस लें, उसी रोक के रखे पोजीशन में गहरी सांस लें, मुंह से छोड़ें, फिर पीछे उसको पीछे की तरफ रोल करते हुए लेके जाएं, यानी कि रोल करते हुए आगे और रोल करते हुए पीछे शोल्डर। और इसको रोल करने से पहले भी ब्रीदिंग, गहरी सांस लें नाक से और मुंह से छोड़ें। फिर जब आप उसको आगे की तरफ रोल करेंगे, फिर गहरी सांस लें नाक से और इसे छोड़ें, फिर इसे न्यूट्रल पोजीशन में लेके आए, ठीक है। और इस जो शोल्डर रोल है इसको आगे भी लेके जाएं और शोल्डर रोल करते हुए पीछे भी लेके जाएं और इसको आप ब्रीदिंग साइकिल के साथ रिपीट करें, ठीक है। तो ये आपका शोल्डर रोल।
फिर आता है आपका फुट रॉकिंग। आप रिलैक्स पोजीशन में बैठ जाएं चेयर पे, आपके दोनों पैर जो रहेंगे वो फ्लोर से लगे हुए रहेंगे। आप गहरी सांस लें नाक से और उसे मुंह से स्लोली स्लोली छोड़ें। फिर आपको पैर उठाना है, ठीक है। पहले आप आपका उंगलियां ऊपर की तरफ उठाएं और नीचे रखें, ठीक है। फिर इसके बाद दूसरे पैर की उंगलियां ऊपर की तरफ उठाएं, इस तरीके से एड़ी जो है वो जमीन पे लगी रहेगी, बस एड़ी के ऊपर का जितना हिस्सा है वो जमीन से ऊपर उठेगा, ठीक है, जिन्हें हम टो रेज भी कहते हैं। तो आपको कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ के टो रेज करना है। टो रेज करने के पहले गहरी सांस लें और उसे पर्स लिप बना के छोड़ें, ठीक है। फिर अपने टो को रेज करें, फिर उसको न्यूट्रल पोजीशन में लाएं और इसे ब्रीदिंग साइकिल के साथ ही तीन से पांच बार रिपीट करें, ठीक है। तो ये आपका हील टो रेज या फिर फुट रॉकिंग एक्सरसाइज। अब आता है आपका नेक स्ट्रेचिंग, ठीक है। नेक स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज को बहुत स्लोली और जेंटली करें, ज़्यादा अग्रेशन के साथ ना करें, ज़्यादा फोर्सफुली ना करें, ठीक है। कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ जाएं आप, सिटिंग पोजीशन में, दोनों हाथ आपके रिलैक्स्ड रहेंगे दोनों साइड बॉडी के। अब पहली स्ट्रेचिंग आती है ईयर टू शोल्डर, ठीक है। गहरी सांस लें नाक से और उसे छोड़ें। फिर इसके बाद आपको आपकी शोल्डर और कान को साथ साथ चिपकाना है, ठीक है। आंखें सामने की तरफ फोकस करके रहेंगी और आपको ये एक्शन करना है, ठीक है। आपको आपके, अगर आप राइट साइड से शुरू कर रहे हैं तो राइट साइड का कान और राइट साइड के शोल्डर को आपस में मिलाना है। उस पोजीशन को होल्ड करनी है, गहरी सांस लेनी है, तीन तक काउंट करना है, फिर वापस से आपको सांस छोड़नी है और रिटर्न पोजीशन पे आना है, ठीक है। कैसे करना है, आप सिटिंग में हैं, ठीक है। आपको कंधे और कान को मिलाने से पहले पहले गहरी सांस ले नाक से, उसे मुंह से छोड़ें। फिर एक तरफ आपका जो गर्दन है वो बैंड होगी शोल्डर की तरफ, आंखें सामने फोकस रहेंगी। पोजीशन होल्ड करके आपको गहरी सांस लेनी है और काउंट करना है तीन तक, फिर सांस छोड़नी है और न्यूट्रल पोजीशन में आना है, ठीक है। तो ये आपका ईयर टू शोल्डर हुआ ब्रीदिंग एक्सरसाइज के साथ।
फिर आता है chin to chest. Chin to chest में आप सिटिंग पोजीशन में बैठे कंफर्टेबली, गहरी सांस लें नाक से और उसे फिर छोड़ें। फिर आपको आपकी ठुड्डी उसको चेस्ट पे लगाना है। ध्यान रखें जब आप अपनी ठुड्डी को चेस्ट पे लगाएं तो शोल्डर रिलैक्स्ड होनी चाहिए। होल्ड करें इस पोजीशन को और फिर पोजीशन को होल्ड करते हुए गहरी सांस लें, तीन तक काउंट करें और फिर सांस छोड़ें और अपनी रिटर्न पोजीशन पे आएं। ठीक है, करने से पहले गहरी सांस लें नाक से, मुंह से छोड़ें, फिर आपकी ठुड्डी को अपनी चेस्ट पे लगाएं। शोल्डर एकदम रिलैक्स्ड पोजीशन में होने चाहिए। इस पोजीशन को होल्ड करें, गहरी सांस लें, तीन तक काउंट करें और फिर सांस छोड़ें और अपनी रिटर्न पोजीशन पे आएं। फिर आता है आपका टर्निंग टू वन साइड। इसमें आपको नाक से सांस लेनी है, फिर मुंह से सांस छोड़ें और अपने हेड को एक तरफ टर्न करें, यानी कि रोटेशन। ये सेंटर आपका हुआ न्यूट्रल पोजीशन, एक तरफ टर्न किया फेस को, इस पोजीशन को होल्ड करें, गहरी सांस लें और कुछ देर तक रोक के रखें, काउंट करें, फिर सांस छोड़ें और अपनी रिटर्न पोजीशन में आए। इसी तरह अगर आप राइट साइड पे हेड टर्न कर रहे हैं तो ये लेफ्ट साइड में भी रिपीट करें। ठीक है, करने से पहले गहरी सांस लें नाक से, फिर उसे मुंह से छोड़ें, हेड टर्न करें एक साइड, होल्ड करें इस पोजीशन को, ब्रीथ ले, का काउंट करें पांच तक, फिर वापस से रिटर्न पोजीशन पे आए और सांस छोड़ें। फिर इसको अपोजिट डायरेक्शन में भी रिपीट करें। तो ये हुआ आपका टर्निंग टू वन साइड। अब आता है आपका एयरवे क्लियरेंस करना। कफ जो आपका जम गया है आपके लंग्स में, उसको रिमूव करना रहता है क्योंकि वो इन्फेक्शन बढ़ाता है। बहुत ज़्यादा अगर म्यूकस या फ्लेगम या कफ इकट्ठा हो गया है तो चेस्ट इन्फेक्शन के चांसेस जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, इसलिए स्पूटम को, फ्लेगम को हमें बाहर करना रहता है। ब्रीदिंग ट्यूब से भी हम इसे बाहर कर सकते हैं, पर जितना ज़्यादा हो कफिंग करके ही हम इसे बाहर करें तो ज़्यादा अच्छा है। कफिंग करना बहुत ज़्यादा टफ होता है, इससे पेशेंट थक भी सकता है, इसलिए अगर पेशेंट बहुत ज़्यादा फटीग कंडीशन में हो या कॉपरेट करने की कंडीशन में ना हो तो ऐसे पेशेंट में कफिंग अवॉइड करें, ठीक है। तो इसको करने का मैं तरीका बताती हूँ आपको। आपको कंफर्टेबल पोजीशन में बैठना है, ठीक है। गहरी सांस लेनी है तब तक जब तक आपको ऐसा ना लगे कि मेरे पूरे लंग्स फुल हो चुके हैं एयर से। होल्ड करके रखनी है उस ब्रीदिंग को दो से तीन सेकंड। फिर हमें उसे जोर से बाहर छोड़ना है कफ करते हुए, यानी कि खांसते हुए, ठीक है। पहला जब आप कफ करेंगे तो ये आपके म्यूकस को ढीला करेगा। दूसरा जब आप कफ करेंगे तो वो आपके म्यूकस को आपके गले तक लेके आएगा, ठीक है। क्या करना है आपको, कंफर्टेबल पोजीशन में बैठना है, गहरी सांस लेनी है तब तक जब तक आपको ये महसूस ना हो कि मेरे लंग्स पूरे तरीके से भर चुके हैं, एयर से फुल हो चुके हैं। होल्ड करना है ब्रीथ को दो से तीन सेकेंड। फिर दो बार कफ करते हुए सांस को छोड़ना है, खांसते हुए सांस छोड़नी है, मुंह से खांसते हुए सांस को छोड़नी है। पहला आप जब खांसेंगे तो वो आपको कफ को लूज करेगा, दूसरा जब आप खांसेंगे तो आपकी कफ को वो मूव करके आपके गले तक लाएगा। जरा सी आपको फिर से सांस लेनी है, जिसे हम बहुत जेंटल ब्रीथ कहते हैं, नाक से लेनी है, हल्की सी सांस लें, ठीक है। या फिर जैसे ही कफ खत्म हो, जैसे ही वो थ्रोट में आए, वैसे ही गहरी सांस फिर से लें, ठीक है। तो हमें क्या करना है, हल्की सांस लेनी है। अगर आप गहरी सांस लेंगे तो वो वापस से उस कफ को आपके लंग्स में ले जाएगी। सिर्फ बहुत मामूली सी एक सांस थोड़ी सी लें, ठीक है। जैसे ही वो थ्रोट में आएगा आप उसको फिर से कफ करके बाहर कर सकते हैं, ठीक है। फिर आपको एक और तीसरा कफ लेना है जिससे वो गले से आपके मुंह से बाहर आ जाएगा। उसको टिश्यू में लें, चेक कर लें कि आपके म्यूकस का कलर कैसा है। रेस्ट करें, हैंड वॉश करें, फिर ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें, ठीक है। आप इसे कफिंग प्रोसीजर जो है इसको सुबह और रात में सोने से पहले ज़रूर करें। इस तरीके से आपको बैठना है, गहरी सांस लेनी है, पूरा फुल करना है पेट को और दो कफ करना है। पहला कफ आपका लूज करेगा आपके म्यूकस को, दूसरा उसे थ्रोट तक लाएगा, थ्रोट से फिर आप उसे टिश्यू में या कंटेनर में कलेक्ट कर लें, ठीक है। तो ये हुआ आपका कफिंग। अब आता है आपका पोस्चरल ड्रेनेज और परकशन।
पहले हम देखते हैं ये जो पोस्चरल ड्रेनेज और परकशन है ये कफ लूज करते हैं। ठीक है, पोजीशन से भी हम कफ को ड्रेन कर सकते हैं और परकशन से भी। पहले हम पोस्चरल ड्रेनेज देखते हैं, यानी कि पोजीशन से। जो हमारे लंग सेगमेंट्स होते हैं उनमें अगर हमें अपना जो सिक्रीशन है वो क्लियर करना है तो हमें ऐसी पोजीशन सेट करनी रहती है पेशेंट की जिसमें वो ग्रेविटी के अगेंस्ट काम करे। जैसे कि जिस सेगमेंट में हमें देनी है पोजीशन उसके अगेंस्ट ग्रेविटी काम करनी चाहिए। ठीक है, फिर उस पोजीशन में सेट करने के बाद हम उसे परकशन और वाइब्रेशन दे सकते हैं आगे पीछे और साइड की तरफ से भी। और उसके बाद ये पोजीशन देने के बाद और परकशन करने के बाद हम उसे ब्रीदिंग एक्सरसाइज और कफिंग करवा के जो स्पूटम जमा है लंग्स में वो बाहर निकाल सकते हैं। तो मैं कुछ पोजीशंस आपको पहले बताती हूँ और ये हमेशा एक्सपर्ट ही करें, अननोन पर्सन्स ना करें, एक्सपर्ट पर्सन ही इसे परफॉर्म करें। तो जो पोजीशन होती है उसको मैं आपको पहले बताती हूँ। तो पहली पोजीशन होती है आपकी अपर लोब के लिए। अपर लोब में दो सेगमेंट होते हैं, अपाइकल सेगमेंट और पोस्टीरियर सेगमेंट। अपाइकल सेगमेंट के लिए जो पेशेंट रहेगा Cystic Fibrosis का वो इस तरीके से हाफ लाइंग सिटिंग पोजीशन में रहेगा। ठीक है, उसके शोल्डर जो रहेंगे वो आगे की तरफ रहेंगे, नी स्ट्रेट, एंकल डॉर्सीफ्लेक्शन में, पीछे सपोर्टेड। ठीक है, तो इस पोजीशन में जब पेशेंट मेंटेन रहेगा तब हम पेशेंट के अपाइकल सेगमेंट का जो ड्रेनेज है वो अगेंस्ट ग्रेविटी काम करके क्लियर होगा। ठीक है, अब अपर लोब का दूसरा सेगमेंट होता है पोस्टीरियर सेगमेंट। पोस्टीरियर सेगमेंट के ड्रेनेज के लिए पेशेंट जो है वो पैर लटका के काउच पे सिटिंग पोजीशन में रहेगा। ठीक है, और उसकी गोद में एक हम पिलो रखेंगे जिसके ऊपर जो हमारा पेशेंट है वो फॉरवर्डली लीन होगा। जब पेशेंट फॉरवर्डली लीन होगा तो उसका जो पोस्टीरियर सेगमेंट है, ये जो ब्लैक पोर्शन आपको दिख रहा है ये उसका पोस्टीरियर सेगमेंट है। तो इसके अगेंस्ट जब ग्रेविटी काम करेगी तो ये सिक्रेशन क्या होगा, हमारे सेंटर ब्रोंकस में आएगा। हमारे चेस्ट में सेंटर ब्रोंकस होता है, वहां पे ये कफ जो है वो सिक्रीट होके सेंटर ब्रोंकस में आता है जब उसके अगेंस्ट ग्रेविटी काम करती है तब। फिर कफिंग करके हम उस सेंटर ब्रोंकस से कफ को बाहर लाते हैं। तो ये हमारी अपर लोब की दो पोजीशन हुई पोस्चरल ड्रेनेज की।
फिर तीसरी पोजीशन अपर लोब की आती है हमारी एंटीरियर सेगमेंट की। एंटीरियर सेगमेंट में हमारा पेशेंट जो है वो सुपाइन पोजीशन में रहेगा। एक पिलो जो है पेशेंट के नेक के पास रहेगा, दूसरा उसके नी के नीचे रहेगा। ठीक है, ये आपकी पोजीशन रही एंटीरियर सेगमेंट की। अपर लोब का जो तीसरा सेगमेंट है एंटीरियर सेगमेंट, ये सामने की तरफ एंटीरियर सेगमेंट होता है। तो इस पोजीशन को मेंटेन करके हम एंटीरियर सेगमेंट का ड्रेनेज कर सकते हैं। फिर हमारी चौथी पोजीशन होती है लिंगुला की। ठीक है, लिंगुला के लिए हमारा पेशेंट क्वाड्री पोजीशन में रहेगा, यानी कि हाफ लाइंग पोजीशन रहेगी। इसमें हमारा पेशेंट जो है साइड लाइन में रहेगा, पेशेंट की नेक के नीचे एक पिलो रहेगा और पीछे की तरफ एक पिलो रहेगा। दोनों पैर जो होंगे फ्लेक्शन में रहेंगे और इस पोजीशन में हमारे पेशेंट का लिंगुला का ड्रेनेज होगा। और जो पैरों की तरफ से जो पेशेंट के पैर हैं वो पैंतालीस डिग्री ऊपर रहेंगे काउच से। ठीक है, ये नॉर्मल काउच पैर वाले हिस्से से पैंतालीस डिग्री वो ऊपर रहेगा। फिर मिडिल लोब के लिए भी सेम पोजीशन रहेगी, पैंतालीस डिग्री से पैर ऊपर की तरफ रहेगा। सेम पोजीशन में हमारे पेशेंट को हम रखेंगे। ठीक है, तो ये हमारी लिंगुला और मिडिल लोब की पोजीशन हुई। फिर आती है हमारी लोअर लोब की पोजीशन। लोअर लोब में एंटीरियर बेसल सेगमेंट होता है और पोस्टीरियर बेसल सेगमेंट होता है। एंटीरियर बेसल की सेगमेंट सेगमेंट के लिए हमारा पेशेंट पैंतालीस डिग्री पैरों की तरफ से ऊंचाई पे रहेगा और साइड लाइन पोजीशन में रहेगा। अब इस पोजीशन में हमारे पेशेंट के दोनों पैरों के बीच में एक पिलो हम लगाएंगे और नेक के नीचे एक पिलो लगाएंगे। तो इस पोजीशन में हमारा लोअर लोब का एंटीरियर बेसल सेगमेंट ड्रेन होता है। फिर आती है हमारी लोअर लोब की पोस्टीरियर बेसल सेगमेंट। इसमें पेशेंट प्रोन में रहेगा पर हाफ प्रोन रहेगा वो। एक पिलो हम जो है पेशेंट का उसके एल्बो के नीचे लगाएंगे ताकि एक तरफ का हिस्सा ऊपर की तरफ उठा रहे और एक नेक की तरफ लगाएंगे। नेक में जो गर्दन है वो पैंतीस डिग्री टर्न रहेगी और पैरों के पास से हम काउच को पैंतालीस डिग्री ऊपर करेंगे। इस पोजीशन में हमारे पोस्टीरियर लोब का पोस्टीरियर बेसल सेगमेंट जो है वो ड्रेन होता है। फिर हमारा पोजीशन आता है लोअर लोब की लेटरल बेसल सेगमेंट की और सुपीरियर सेगमेंट की। ठीक है, तो पोजीशन में इस पोजीशन में सेम जो हमारी लास्ट पोजीशन थी, जो सिक्स पोजीशन थी हमारी लोअर लोब के एंटीरियर सेगमेंट की, वही रहेगी।
इसमें भी दोनों पैरों के बीच में पेशेंट का पिलो रहेगा और पैंतालीस डिग्री ऊपर रहेगा पैरों से, ठीक है। फिर जो हमारे सुपीरियर सेगमेंट की पोजीशन है, इसमें हम पिलो लगाएंगे पेशेंट के पेट के नीचे और वो प्रोन पोजीशन में रहेगा, ठीक है। और इस बार पेशेंट का जो काउच है वो नॉर्मल डिग्री पे रहेगा। तो ये जो ब्लैक एरिया है ये सुपीरियर सेगमेंट ड्रेनेज के एरियाज हैं, तो इस पोजीशन में हमारे पेशेंट का सुपीरियर सेगमेंट ड्रेन होगा, ठीक है। ये था हमारा पोजीशन। अब हम बात करेंगे परकशन की, ठीक है। तो सबसे पहले हम इन्फेंट के परकशन की बात करते हैं। तो पहली पोजीशन अपर लोब के परकशन की, इन्फेंट्स की। तो अपर लोब का पहला सेगमेंट आ रहा है हमारा अपाइकल सेगमेंट। अब इसको कैसे परकस्ड करते हैं जिससे कि जो सिक्रीशन है वो लूज हो और सेंटर ब्रोंकस में आके मुंह से बाहर आए। तो जो इन्फेंट रहेगा वो सिटिंग पोजीशन पे रहेगा, ठीक है। थर्टी डिग्री एंगल पे पिलो में वो रहेगा, गोद में उसे बिठाएंगे, पिलो रहेगा, थर्टी डिग्री के एंगल पे पेशेंट जो हमारा इन्फेंट है वो बैठा रहेगा। आपको परकस जो करना है वो कप जैसे हैंड रहते हैं, इस तरीके से वी आकार के हैंड से ही कपिंग होती है, कप्ड होते हैं। तो हमें ये ध्यान रखना है कि जो कॉलर बोन है उसके ऊपर का एरिया जो होता है, यानी कि जो हमारी साइड में जिसे हम ब्यूटी बोन भी कहते हैं, उसके ऊपर जो शोल्डर ब्लेड का एरिया होता है वहां पे हमें परकस्ड करना है, ठीक है। तो वी आकार के हाथ बना के, कप बना के हमें वहां पे परकस्ड करना रहता है या वाइब्रेट करते हैं हम मस्कुलर एरिया पे, ठीक है, जहां मसल्स प्रेजेंट है आपकी ब्यूटी बोन के बीच में और शोल्डर ब्लेड के बीच में। यहाँ पे हम अपाइकल सेगमेंट रहता है हमारे लंग्स का, यहाँ पे हम परकशन करते हैं। तो दोनों साइड करना है, लेफ्ट साइड भी और राइट साइड भी, दोनों साइड लंग प्रेजेंट होते हैं, दोनों साइड अपाइकल सेगमेंट प्रेजेंट रहता है, तो दोनों साइड ही हमें परकशन देना है। फिर अब एडल्ट में सेल्फ परकशन भी होता है अपाइकल सेगमेंट का ही, तो आपको सिटिंग पोजीशन में बैठना है, ठीक है, पिलो रहेगा पीछे ताकि आपके थर्टी डिग्री का एंगल मेंटेन रहे। सेम पोजीशन में आपको परकस्ड करना है, यानी कि ब्यूटी बोन और शोल्डर ब्लेड के बीच में जो मस्कुलर एरिया है वहां पे कप का आकार का हाथ बना के परकशन करना है, दोनों साइड, लेफ्ट साइड भी और राइट साइड भी।
फिर आपका चाइल्ड में अब आता है, अभी हमने देखा इन्फेंट, अडल्ट, अडल्ट में सेल्फ परकशन, अब आता है चाइल्ड का। इसके लिए पेशेंट जो है वो काउच पे हाफ लाइंग पोजीशन में बैठा रहेगा, ठीक है। इसके पीछे थेरेपिस्ट खड़ा रहेगा। चाइल्ड जो है वो फ्लैट ड्रेनेज के लिए टेबल पे बैठा रहेगा, थर्टी डिग्री का एंगल मेंटेन होगा, ठीक है। फिर सेम हमें ब्यूटी बोन और शोल्डर ब्लेड के बीच में जो मस्कुलर एरिया है वहां पे हमें परकशन या वाइब्रेशन देना है दोनों साइड, ठीक है। फिर पोस्टीरियर सेगमेंट का परकशन, तो जो चाइल्ड है वो सिटिंग पोजीशन पे रहेगा, ठीक है। आगे की तरफ आ, वो लीन रहेगा पिलो के ऊपर और थर्टी डिग्री का एंगल मेंटेन होगा। इस तरीके से वो पिलो के ऊपर लेटा हुआ रहेगा, थर्टी डिग्री का एंगल मेंटेन होगा। इस एरिया पे जो ब्लैक एरिया दिख रहा है आपको, आप पेशेंट थेरेपिस्ट जो है उसके पीछे खड़ा रहेगा। आपको परकस्ड करना है, वाइब्रेट करना है उसके अपर बैक एरिया में, दोनों साइड, राइट साइड और left side. Upper back area जो है वहां पे आपको परकस्ड करना है, लेफ्ट साइड भी और राइट साइड भी। फिर आता है आपका अपर लोब का anterior segment. Patient supine position में रहेगा, ठीक है। उसके नेक के नीचे एक पिलो और उसके नी के नीचे एक पिलो लगा रहेगा। आपको कहाँ परकश करना है? कॉलर बोन और निप्पल के बीच के एरिया में, ठीक है। यहीं पे एंटीरियर सेगमेंट होता है, तो आपको परकशन करना है आपकी ब्यूटी बोन और निप्पल के बीच के एरिया में आपको परकशन देना है एंटीरियर सेगमेंट के लिए, लेफ्ट और राइट दोनों साइड, ठीक है। फिर आता है आपका लिंगुला। लिंगुला के लिए पेशेंट के जो पैर है वो चालीस इंचेस ऊपर रहेंगे, पचास डिग्री में ऊपर की तरफ रहेंगे। टेबल से पैर वाला हिस्सा जो है चालीस इंचेस ऊपर रहेगा। जो चाइल्ड है वो हेड डाउन करके राइट साइड रोटेट होके लेटेगा, राइट साइड लेटेगा और रोटेट होगा। वन फोर्थ उसे रोटेट होना है, फुली रोटेट नहीं होना है, वन फोर्थ रोटेट होना है, ठीक है। तो शोल्डर के नीचे एक पिलो लगा सकते हैं, कभी कभार हिप के नीचे भी लगा सकते हैं। दोनों घुटने फ्लेक्शन में रहेंगे, मुड़े हुए रहेंगे। आपको परकस्ट और वाइब्रेट करना है निप्पल के बाहर के एरिया में, यानी कि आपके अंडर आर्म्स के नीचे वाले एरिया में। फीमेल्स में निप्पल्स के पास, ब्रेस्ट के पास टेंडरनेस रहती है, इसलिए वहां पे आप आ, ना करें। उसके लिए आप आर्मपिट के पास उसे परकस्ट कर सकते हैं, ठीक है।
फिर आता है हमारा मिडिल लोब। इसमें भी एलिवेट करेंगे हम फुट को फोर्टी इंचेस। जो चाइल्ड है वो हेड डाउन करके राइट साइड टर्न करके लेटेगा, रोटेट होगा, वन फोर्थ टर्न लेगा वो, पिलो लगा रहेगा शोल्डर और हिप के पास, घुटने मुड़े हुए रहेंगे। हमें इसमें सेम राइट साइड परकस्ड करना है निप्पल एरिया पे। फीमेल्स के लिए हम निप्पल एरिया पे परकस नहीं करेंगे, हम उनके लिए आर्मपिट के पास परकस्ड करते हैं फिंगर्स से, ठीक है। फिर आता है आपका लोअर लोब। लोअर लोब में आता है आपका एंटीरियर बेसल सेगमेंट। इसमें पेशेंट जो है इसका पैर के हिस्से से वो अठारह इंचेस ऊपर रहेगी टेबल, ठीक है। फिर चाइल्ड जो है वो लेटा रहेगा राइट साइड में, हेड डाउन रहेगा, पिलो बैक के पास रहेगा उसकी गर्दन के नीचे। आपको एक पिलो जो है उसके दोनों पैरों के बीच में भी रहेगा। आपको परकश करना है लोअर रिब पे, ठीक है। लेफ्ट साइड में लोअर रिब पे यहाँ परकशन देना है, ठीक है। फिर राइट साइड के लिए ड्रेन करने के लिए आपका जो चाइल्ड है वो हम उसे लेफ्ट साइड टर्न कर देंगे। अगर हमें राइट साइड का ड्रेन करना है तो हम उसे राइट साइड रोटेट करते हैं। लेफ्ट साइड का basal segment, anterior basal segment हमें ड्रेन करना है तो हम उसे लेफ्ट साइड रोटेट करेंगे, ठीक है। तो ये हमारी एंटीरियर बेसल सेगमेंट की पोजीशन हुई परकशन की। फिर आता है पोस्टीरियर बेसल सेगमेंट। सेम इसमें हम फुट को एलिवेट करेंगे अठारह इंचेस थर्टी डिग्री पे। चाइल्ड जो है वो उसके पेट के बल लेटा रहेगा, हेड डाउन रहेगा, हिप के पास एक पिलो लगाएंगे। परकशन हम देंगे लेफ्ट और राइट साइड दोनों साइड स्पाइन के पास, ठीक है। स्पाइन के ऊपर नहीं, स्पाइन के बगल में, ठीक है। फिर आता है हमारा लेटरल बेसल सेगमेंट। इसमें पेशेंट का जो पैर है वहां से अठारह इंचेस काउचेस ऊपर रहेंगे। पेशेंट साइड करवट में लेटा रहेगा, हेड डाउन रहेगा, लेफ्ट साइड लेटा रहेगा। वन फोर उसको फॉरवर्डली टर्न होना है। पहले हमारा patient one four backward turn ले रहा था, अब हम उसे वन फोर फॉरवर्ड टर्न देंगे। उसके दोनों घुटने जो है वो मुड़े हुए रहेंगे, पिलो सपोर्टेड रहेगा। आपको परकशन वाइब्रेशन देना है उसके लोअर रिब के पास, राइट साइड में लोअर रिब के पास। पेशेंट अगर लेफ्ट साइड टर्न है तो राइट साइड उसका डायफ्राम में ड्रेन होगा, लेफ्ट साइड आपको टर्न लेके उसका दूसरे साइड का परकशन करना रहेगा, ठीक है। तो हम यहाँ दोनों जगह हमारे और स्पाइन के साइड में जो हमारा आर्मपिट के नीचे वाला हिस्सा होता है, जो अंडरआर्म्स के नीचे आप आएंगे, जो लास्ट रिब होती है हमारी, वहां हम इसका परकशन करेंगे, ठीक है। दोनों साइड, लेफ्ट साइड भी और राइट साइड भी, पोजीशन को चेंज करके।
फिर आता है आपका सुपीरियर सेगमेंट। इसमें पेशेंट जो है पेट के बल लेटा रहेगा, ठीक है, दो पिलो रहेंगे हिप के पास, आपको परकशन करना है मिडिल पार्ट में आपके बैक के शोल्डर ब्लेड के पास, यानी कि यहाँ पे जो आपकी बोन रहती है स्कैपुलर बोन, उसके नीचे की तरफ आपको यहाँ पे परकशन करना है, दोनों साइड, लेफ्ट साइड और राइट साइड। स्पाइन के ऊपर नहीं करना है, उसके दोनों के साइड में करना है। तो ये मैंने अभी आपको बताई है पोस्चर ड्रेनेज की पोजीशन और उसके साथ में परकशन की पोजीशन, ठीक है। तो इससे हम कफ को लूज करते हैं, फिर इसके बाद हम उससे कफिंग और ब्रीदिंग एक्सरसाइज करके उस कफ को बाहर लाते हैं मुंह से, ठीक है। तो ये हमारे Cystic Fibrosis के पेशेंट के लिए एक आ, अच्छा रिहैब साबित होता है। अब Cystic Fibrosis के पेशेंट में ब्रेथलेसनेस की कंडीशन भी होती है, यानी कि सांस लेने में दिक्कत। तो जब कभी आपको सांस लेने में दिक्कत आए Cystic Fibrosis के पेशेंट को, तो कुछ पोजीशन में खुद को होल्ड कर लें, जब तक सांस वापस ना आ जाए उस पोजीशन में रहें, फिर उसके बाद दोबारा एक्टिविटी करें। तो जो पोजीशन है ब्रेथलेसनेस की वो मैं आपको अब बताती हूँ। तो सबसे पहले ब्रेथलेसनेस की पोजीशन में है सिटिंग पोजीशन, ठीक है। अगर आप कहीं खड़े हैं, एकदम से आपकी सांस फूलने लगी या सांस कम आने लगी, तो आसपास अगर चेयर है तो उस चेयर पे बैठ जाएं, दोनों पैर जमीन पे पूरे टिका लें, छाती आगे की तरफ लेके आएं, आपकी जो कोहनी है आपके घुटनों के ऊपर रेस्ट करेगी, चिन आपके जो हाथ है उसके ऊपर रहेंगे, यानी कि परपेंडिकुलर रहेंगे। चिन हाथ के ऊपर रेस्ट करेंगे, कोहनी नी के ऊपर रेस्ट करेगी, चेस्ट से आगे की तरफ आ जाए, दोनों पैर जो हैं वो नीचे रहेंगे फ्लोर से चिपके हुए, और रिलैक्स करें खुद के नेक को और शोल्डर की मसल्स को, ठीक है। तो जब कभी सिटिंग पोजीशन में आपको सांस लेने में दिक्कत हो तो इस पोजीशन को अप्लाई करें। फिर दूसरी सिटिंग पोजीशन है कि अगर आपकी चेयर के साथ आपके पास एक टेबल भी है तो उसके ऊपर दो पिलो रखें, ठीक है, आगे की तरफ आके उसके ऊपर लेट जाएं, ठीक है, चेस्ट उसके ऊपर रख लें, आर्म जो है वो टेबल पे रख लें, दोनों हाथ, दोनों पैर नीचे फ्लैट रहेंगे, ठीक है, और जो आपके हाथ है वो पिलो और टेबल के ऊपर रहेंगे। इस पोजीशन पे आराम से सांस लें, रिलैक्स करें बॉडी को, ठीक है। तो ये दो ब्रेथलेसनेस की आपकी सिटिंग पोजीशन में हुई।
फिर आता है स्टैंडिंग पोजीशन में। इसमें आपको दोनों पंजे जो हैं वो दूर दूर रहेंगे, आपके हिप्स जो हैं वो दीवार से चिपके हुए रहेंगे, दोनों हाथ थाइस के ऊपर रखें, रिलैक्स करें शोल्डर को और खुद को आगे की तरफ झुका लें। आर्म जो है वो दोनों जो है थाइस के ऊपर रहेंगे, ठीक है। हिप्स जो है वो दीवार से चिपके हुए रहेंगे और जो दोनों पैर हैं, जो शोल्डर हैं और जो पैर हैं वो दोनों से दूर दूर रहेंगे, ठीक है। दूसरी पोजीशन होती है स्टैंडिंग में। अगर आपके पास सामने टेबल है तब आपको ये दिक्कत शुरू हुई तो दोनों आपके एल्बो और हाथ को उस टेबल या फर्नीचर के ऊपर रख लें, ठीक है। उसके बाद नेक को रिलैक्स रखें, हेड को रिलैक्स करें, फोरआर्म रिलैक्स करें, ठीक है। आप उस पर टिक के खड़े हो जाएं फर्नीचर पे या टेबल पे। तो ये दो पोजीशन हुई आपकी स्टैंडिंग में अगर आपकी ब्रेथलेसनेस की इशू आता है तो। फिर आता है आपका sleeping position. Sleeping breathlessness position में आप पहले दो पोजीशन है, एक तो सुपाइन और एक साइड लाइन, ठीक है। तो सुपाइन पोजीशन में जो एक पिलो है वो आपके लेग्स के बीच में रहेगा, दूसरा आपके सर के पास रहेगा और आपका बैक जो है वो स्ट्रेट रहेगा। इस तरीके से दो पिलो आपको गर्दन के नीचे, जिससे कि आपका गर्दन ऊंचाई पे आए, दो पिलो आपके नी के नीचे, बैक स्ट्रेट और बॉडी रिलैक्स। जब कभी सोने में ब्रेथलेसनेस की कंडीशन बने तो आप ये पोजीशन अप्लाई करें। फिर आती है साइडलाइन में। साइडलाइन में जो आपका बैक है और जो हेड है वो एलिवेट रहेगा, दोनों घुटने मुड़े हुए रहेंगे और उनके बीच में पिलो रहेगा। इस तरीके से दो पिलो आपके हेड के ऊपर ताकि आपका हेड एलिवेट रहे, दो पिलो आपके दोनों घुटनों के बीच में। तो इस पोजीशन में ये आपकी स्लीपिंग पोजीशन हुई ब्रेथलेसनेस की। ब्रेथलेसनेस की तीन पोजीशन होती है, सिटिंग, स्टैंडिंग और स्लीपिंग की। जब कभी Cystic Fibrosis के पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत हो तो वो इन पोजीशन को कर सकते हैं। तो ये हमारे Cystic Fibrosis का ट्रीटमेंट था, मेडिकल ट्रीटमेंट, सर्जिकल ट्रीटमेंट और physiotherapy treatment. तो मैं आशा करती हूँ कि ये आपको पसंद आया हो। आप हेल्दी रहें और फिट रहें। Thank you so much.